एक बहुत मज़ेदार किस्सा मुझे लगा, बहुत लोग शायद युवा लोग नहीं अवेयर होंगे। महाश्वेता देवी के उपन्यास पर एक फिल्म बनी संघर्ष, बनारस के पंडों की पृष्ठभूमि पे।
हम्म।
Gulzar साहब ने उसके संवाद लिखे और उस तरह का मेलोड्रामेटिक सिनेमा में Gulzar डायलॉग लिख रहे हैं, बहुत बड़ी चीज़ है। तो एच एस रेवल की फिल्म थी और एच एस रेवल अपने दौर के बहुत महत्वपूर्ण फिल्मकार, जिन्होंने मेरे महबूब और महबूब की मेहंदी जैसी महान फिल्में बनाई। तो संघर्ष के दौर का जो एक मज़ेदार, दो दो मज़ेदार किस्से सुनाते हैं। उसमें बड़े बड़े लोग थे, संजीव कुमार, दिलीप कुमार, बलराज साहनी, वैजयंती माला। हुआ कुछ ऐसा था कि किसी कारण से, वो कारण Gulzar साहब ने बताया नहीं, वैजयंती जी में और दिलीप साहब में झगड़ा था सेट पे, और दोनों प्रेमी प्रेमिका का रोल अदा कर रहे थे।
हम्म।
और उसके पहले वैजयंती माला दिलीप कुमार की हिट जोड़ी रही है, मधुमती, गंगा जमुना, लीडर, सब तमाम फिल्में, नया दौर।
हाँ हाँ।
तो अब ये दिक्कत होती थी, उनको बार बार प्रैक्टिस करने की आदत थी दिलीप साहब को अपने डायलॉग्स की। वैजयंती जी अपना आके कट दे देती थी। तो पंजाबी में इनसे कहते थे कि जाके कुड़ी को बता दो कि आकर रिहर्सल कर ले।
हम्म।
तो जो मैसेज ये कन्वे करते थे दिलीप कुमार, वो वैजयंती माला को कह देते थे। जो वैजयंती माला अपनी नाराज़गी खुशी जाहिर करती थी, वो दिलीप साहब को कह दी जाती थी। तो इन दोनों के बीच में एक बात करने वाले आ, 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 समझ लीजिए एक सूत्र के रूप में Gulzar साहब मौजूद थे और बहुत अच्छा। और उन्होंने कहा कि उसमें लड़ाई झगड़े के सीन थे, दो खानदानों का दुश्मनी थी। तो जब भी संजीव कुमार, बलराज साहनी या दिलीप कुमार के साथ कोई सीन करते थे और उसमें ऊंची आवाज़ में कोई डायलॉग है या उनको उनको नफ़रत में कुछ बात कहनी है, तो सीन कट होने के बाद जाके पैर छूते थे संजीव कुमार कि आप इतने सीनियर कलाकार हैं, मैं इस जुबान में बात कर रहा हूँ। तो बोले अरे तो सिनेमा है।
हाँ।
बोले वो है, लेकिन आप लोग स्कूल ऑफ थॉट हो, मैं वही जूनियर हूँ। तो Gulzar साहब ने कहा मुझे बहुत पसंद आया कि क्या एक तरीका संजीव कुमार ने अपनाया और दूसरा वैजयंती माला इनका झगड़ा बहुत सुंदर ढंग से। संजीव कुमार हर फिल्मों में एक पूरा चैप्टर ही है संजीव कुमार का।
हम्म।
तो इनको पान खाने का शौक था Gulzar साहब को, तो पान खाते थे सेट पे। तो जब यही बीती ना बिताई रहना की जब शूट हुई और जिस तरीके से उन्होंने निभाया है संजीव कुमार ने, तो जब कट होके हो गया, पिक्चराइज हो गया, तो Gulzar साहब ने कहा कि आज आपने तबीयत खुश कर दी है हरी भाई, आप मांगिए क्या मांगते हैं। उन्होंने कहा पान खाना छोड़ दे।
हम्म।
वो दिन है, आज तक Gulzar साहब ने पान नहीं खाया।
क्या बात है।